नमस्ते, स्पूरी कहाने की शुरुवात 25 तुमंबर 2005 की तारीख से करते हैं यूपी ए गाजेबुर का गोड़वर गाउं थोड़ी बारिश हो चुकी थी, गुलाबी सरदी थी मुहमदाबाद सीट से बीजेपी विधायक क्रिश्टानंदराय अपने घर से निकले पास के ही सियाडी ही गाउं में जाना था, एक क्रिकेट टूर्नामेंट था वहाँ पर उसके उद्गाटन की लिए लहाजा क्रिश्टानंदराय ने बगल के गाउं में जाने के लिए अपनी बुलिट प्रूफ गाड़ी नहीं ही, साधी गाड़ी और काफिले के साथ चले गए, तूर्नामेंट का उद्गाटन किया, फिर वहाँ से एक दूसरे गाउं के लिए रवाना हो गए, कुछ दूर आगे बढ़े होंगे, ही रास्ते में एक सिल्वर ग्रे कलर की SUV सामने से आकर खड़ी हो गए, रास्ता बंद हो गया, करीब साथ से आठ लोग SUV से उत्रे उनके हाथ में हथियार थे, ओने पौने कट्टे या पिस्टल नहीं थे, बलकि AK-47 थे उनके हाथ में, पुर्वान च जोग दिया, खबरे मताती हैं कि इस घटना में 500 राउन से ज्यादा गोलियां चली थी, विजेपी विधाय किश्णनंद राए, गनर, निर्भाय उपाद्ध्याय, ड्राइवर मुन्ना, रमेश राए, श्याम शंकर राए, अखलेश राए और शेश नात सिंग की मौत हो ग पता चला कि इन साथ लोगों के शवों से कुल 67 गोलियां बरामत की गई थी, इतनी गोलियां कोई संदेश देने के लिए चलाई गई थी, ऐसा कहा जाता है मारेगाय विधाय कृष्णान राए के भाई राम नराण राए दूसरी गाड़ी में बैठे हुए थे, बच गए ख़बनों के मताबिक राम नराण गाय ने कहा कि कृष्णान राए और उनके साथियों पर गोली चला रहे लोग कह रहे थे, मारो इनको, इन लोगों ने भाई को बहुत परशान करके रखा है किस भाई की बात हो रहे थी? पुर्वांचल को समझने वाले जानते हैं कि शनराय की अदावत पुर्वांचल के एक ही भाई से थी और भाई का नाम था मुखतार अंसारी हाँ, हम मुखतार अंसारी की कहानी सुनाने आए हैं, जानने आए हैं कि कस्टड़ी के पीछे कुछ समय तक यूपी की भाजपा सरकार और पंजाब की कॉंग्रेस सरकार आपस में भिड़े पड़े थे मामला सुप्रीम कोड गया तो मुड़े पर थोड़े देर के लिए ठंडा पानी पड़ सका मुखतार अंसारी उनका परिवार पुरवांचल की राजीती में एक एहम हिस्सा रखता है किशन राय हत्याकांड में मुखतार उनके बड़े भाई बसपानेता और गाज़ीपूर से सांसद अफजाल अंसारी पर भी सीधे आरूप लगी कहते हैं कि दोनों भाईयों के इशारे पर माफिया मुन्ना बजरंगी ने इस मामले को इन्जाम ही जाता घटना के बाद F.I.R. दर्ज हुई लेकिन जांच अठकी रही जिले के S.P. जांच करने से कत्रा रहे थे खबरे तिली की भाज़पा नेता बार बार सीबी आई जांच की मांग कर रहे थे और सीबी आई भी इसमें उतरना नहीं चाह रही थी खिर्टान अंधराय की पत्नी अलकाराय ने एक और अफ़ाईयार दर्ज करवाई और फिर मामले की जांच शुरू हुई साल 2006 में लेकिन इसी साल इस मामले के इकलौते चश्मदीद गवाः शशिकान तराय की रहस्य मई परिस्थितियों में मौत हो गई शशिकान तराय ने मुखतार और बजरंगी के गुर्गों को पहचान लिया था ऐसा कहा जाता है चारहों की चर्चा में कहा गया शशिकान तराय की भी हत्या करा दी गई थी लेकिन जो खबरें लिखी गई ये आत्महत्या का मामला हो गया सुनवाई हुई केस चला सब बरी हो गए कहते हैं कि मुखतार अंसारी का ग्राफ पूर्वांचल में अदावत की राजनीती से ही बड़ा होता है साल 1963 में भारती राश्री कांगेस के धक्च रह चुके मुखतार अंसारी के बेटे सुभानुल्ला अंसारी के घर में मुखतार अंसारी ने जन्म लिया सुभानलिल्ला खुद कम्यूनिस्ट नेता थे शुरुआती पढ़ाई के बाद मुखतार अंसारी ने कॉलेज की पढ़ाई शुरू की और तैय हो गया कि मुखतार अंसारी अब वर्चस्टो की लड़ाई लड़ने वाले हैं ये वो समय था जब केंदर की सरकारें पुर्वांचल के विकास जोर ज्यादा दिहान दे रहीं थी विकास योजनाएं प्रकाश में आ रही थी और इन विकास योजनाओं को अमली जामा पहनाने के लिए वही काम हो रहा था जिसके आधार पर यूपी के शक्तिकेंदर संचालित होते हैं इसको कहते हैं ठेकेदारी हाँ रेलवे का ठेका हो शराप के ठेके हो सब्क मिर्मार के ठेके हो सब में उसी ठेकेदार की चलती थी जिसके पास ताकत होती है और कहते हैं कि समय ठेकेदारी के कल्चर में पुर्वांचल का ठाकुर भूमिहार खेमा ज्यादा सकी था ऐसा कहा जाता है और वही खेमा जिसके प्रमुख नेताओं में किश्णानंद राय गिने जाते हैं और इस खेमे का जो वर्चसवादी खेमा था उसके जो चहरा बेहत मुखर होकर सामने आ रहा था वह चहरा था ब्रिजेश सिंग का ब्रिजेश फिलहाल यूपी विधान परिशद के सदस्य हैं और मुखतार की तरह ही जेल में बंद है उनकी कहानी फिर कभी मुखतार भी ठेके की रहा देख रहे थे इसलिए उतर गए फिल्ड में अपने कॉलेज के दोस्त साधू सिंग के साथ मिलकर साथ पकड़ा मकनू सिंग गैंग का मकनू सिंग गैंग यदावत थी साहिप सिंग गैंग के इस गैंग के खास सिपाहियों में शामिल थे ब्रिजेश सिंग कहते हैं कि इन दोनों गैंग में बहुत खास दुश्मनी नहीं थी लेकिन जमीन के एक टुकड़े को लेकर लड़ाई हुई और दोनों गैंग में अच्छी खासी लड़ाई शुरू होगी ब्रिजेश सिंग ने कुजिनोबाद साहिब सिंग गैंग का साथ छोड़ दिया पुरवांचल के शब्दों में कहें तो जगलिंग करने लगा ब्रिजेश सिंग के मुडियार गाओं में रहने वाले तृभुवन सिंग से बताया जाता है कि तृभुवन के राजनीतिक और अब प्राधिक दोनों तरह के संपर्क अच्छे थे दोनों साथ हो गया व्रिजेश और तृभुवन और इधर मकुनु सिंग गैंग जो मुखतार वाला था वो मकडमा दर्च ह네 वगा मकनौ सिंग गैंग के दो खासं खास लोगों पर साधू सिंग और मुक्तार अनसारे दोनों कॉलिज के समय के दोस्त भी थे इसी समय बीर्जेश और मुक्तार में फूर्ट ब़गई थी साधू और मुक्तार दोनों बक्तर बंद हो गये थे साधू जेल में था बीबी को इदर बच्चा हुआ साधू अपनी पत्नी और बच्चे को देखने पुलिस का स्टडी में अस्पताल आया वहीं पर पुलिस की वर्दी में मौजूद एक आदमी ने घुसपैट कर दी और साधू को अस्पताल में मार गिराया कहा जाता है कि ब् गैंग दूसरे गैंग से सतर्क तो रहता ही था साथ ही बहुत कोशिश ऐसी भी रहती थी कि ऐसे काम न किये जाएं जिससे बेजा तनाव हो कहा जाता है कि अदावत के बावजूद इस एपिसोड के बावजूद ब्रिजेश और मुखतार एक दूसरे को नुकसान पहुंच और ब्रिजेश के बीद संबंधों में नर्णायक मोड आया था बनारस चलिए बनारस की पिंडरा सीट से विधायक रह चुके और नरेंदर मोदी के खिलाफ दो लोग सुभा चुनाव लड़कर हार चुके अजयराय के भाई अवधेश राय की हत्या 1991 में हो गई अवधेश गोली बारी की खबरें आती ही जिनसमें एक आध गुर्गे धेर होते तो कभी बड़े हमलों की जिसमें तीन-चार गुर्गे धेर हो जाते हैं कहा जाता है कि साल 1991 में एक बार मुक्तार को पुलिस ने हिरासत में ले भी लिया था लेकिन दो पुलिस वालों को गोली लगी अब मुक्तार को खुद की शक्तिओं को एक नया कलेवर देने की सनक चड़ी मुक्तार में राजनी ती में इंटरियर ली साल ता 1996 मुक्तार के नाम के आगए विधायक लिखा गया मूव रधानसवा सीट यहां से विधायक बन जानी के बाद मुक्तार के पास शक्तिओं का अकूत खजाना आ गया था। कहते हैं कि इसके तुरंद बाद पुलिस भी मुक्तार पर हाट डालने से डरती थी। ठेके वगर असानी से मिल जा ही रहे थे तो ब्रिजेश सिंग का गैंग भी मुसीबत में पढ़ गया था। उन लोगों पर पुलिस का दवाओ भी लाजिम है कि ज्यादा ही था। और इधर मुक्तार का मेक ओवर पीरियड चला था। रॉबिन होड की छवी बनाई जा रही थी। किसी का कोई सरकारी काम अटकता, किसी को घर में पढ़ी शादी के लिए आर्थिक मदद चाहिए होती, नौकरी का लपड़ा होता, तो मुक्तार अंसारी के दरवाजे पर पहुँचा जा सकता था। कहा जाता है कि दूले तक को ठुआ लिया जाता था मुक्तार अंसारी के कहने पर, कहानियां ही हैं, मुक्तार अंसारी की ओड़ से मदद भी मिलती थी, और उनिस्ती सदी का अवसान ऐसा समय था जब पुरवांचल के मुस्लिम भुनकरों के बनाए कपड़े तो लाखों में बिखते थे लेकिन बुनकर खुद मुम्बत्ती लाल्टेन की रोशनी और हास से डुलाने वाले पंकों की मदद से रहते थे जिन्दा के बिजली नहीं आदी जो इका दुका लोग हैंडूम के बजाए पावर लूम लगाने का सपना देखते थे, वो सपना रोजाना कई घ पूती बोलने लगी थी, वो लोग इंटरव्यू लेने जाते थे, यानि पत्रकार लोग, तो सुनहरे रंग की चश्मे की फ्रेम के साथ मुखतार अंसारी सामने हाजिर होते और कई मौकों पर जेप से पिश्टल निकाल कर खेलना शुरू है, इमेज में कोवर का बड़ा लेकिन ये वो समय भी था जब केबल टीवी की क्रांती आचुकी थी देश में, लोग घरों में केबल करनेक्शन लेते थे, गर्मी की छुटी में तो लेते ही थे, बाद में भी साल साल भर के लिए ले लेते थे, राश्ट्री चैनल तो आते ही थे, लोकल चैनल भी टीवी दे दिये जाते, जिनके घर में केबल टीवी है, वो विग्यापन देख सकते थे, और विग्यापन आने के साथ ही टीवी पर उन दुकानदानों पास एक फोन भी आता था, टैक्स मागने के लिए, इसको कहते थे गुंडा टैक्स, रंगदारी, इसमें एक आपराधी प्रोटेक्शन देने के नाम पर व्यावसाईयों से पैसा मागता था, जो शातिर व्यावसाई होते थे, वो भी शायद ही बच पाते थे इससे, और टैक्स वसूली में मुखतार और ब्रिजेश गैंब का ही नाम ज्यादा सुनाई जावरा था, टैक्स मागने वाले के तार किसी ना किसी रूप में इन दोनों लोगों से जाकर मिलते थे, जुड़ जाते थे, तो मिला जुला कर मुखतार ने अपने लिए बड़ी राजनीरिक जमीन तो तयार कर ले लोगों की मदद, लोकल काम, ठेकेदारी, बड़ा रसुख सब कुछ था, लेकिन राजनीरिक जम मुखतार नसारी मुस्लिमों के निता कहे गए, इस बात उन्हों ने और उनके भाईयों ने कई बार काटा, कई बार काटने की कोशिश भी की, लेकिन कहा जाता है कि इसी तबके के वोट बैंक पर चुनाव जीता जिया है, ऐसे में मुखतार के बड़े भाईयों और सांसद अफजाल नसारी कहते हैं कि बस कुछ फीसद मुसल्मानों की वदद से चुनाव नहीं जीता जाता, तो बस बात काटने से बहुत सफलता नहीं मिलती है, मुखतार पर दंगे भढ़काने के भी आरोप लगे, खुली जीप में बैठ कर सामपरदाइक दंगे भढ़काने के और केस भी धरच हुआ, अब राजनितिक जमीन पर जो हो रहा हो मुखतार और ब्रिजेश के बीच गैंग वार चली रही थी, छिटपूट घटनाओं के बाद आया साल 2002, मुखतार अंसारी पर बड़ा हमला हुआ, इसे कहते हैं उस्री चट्टी कांड, पुरवान चलके ल धायक और मुखतार के बड़े भाई अफजाल अंसारी को हराया था, लोग बताते हैं कि ब्रिजेश सिंग ने हमले के दौरान मुखतार को कम आता, मुखतार के तीन गुर्गे मारे गए, गनर मारा गया, मुखतार गायल हुए थे तो ब्रिजेश भी गायल हुए, ब्रिजे सा सुनाई पढ़ने लागी हो रहा है अब तीन साल बाद 2005 में खृष्णान अंदराय की भी हत्या हो गए जो हमने इस कहने के शुरुआत में बताई है मुखतार खृष्णान अंदराय की हत्या के समय जेल में और घटना के तीन साल बाद 2008 में दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल मर्जी से इसलिए क्योंकि बाहर आए तो सामने वाले से खत्रा है अब अंसारी परिवार का राजनितिक सफर भी विवादों के घेरे में रहा है खुद CPI से राजनितिक पारी के शुरुआत करने वाले मुखतार एंड फैमिली ने साल 2007 में बसपा का हाथ थामा ता बीच में पुड़ी सी निर्दली वाली राजनिति भी हुई थी मायावाती से सवाल पूछे गए कि मुखतार एंड फैमिली को क्यों लाया गया बसपा में तो जवाब आया कि गरीबों का मसीहा और कमजोरों की लड़ाई लड़ने वाले कैच प्रेज के साथ साल 2009 आया और लोगसभा चुनावाए देश मुखतार ने बनारस लोगसभा सी से पर्चा भरा सामने थे भाशपा के परिष्टनिता मुरली मनोहर जोशी जीत तो गए लेकिन मुखतार पर महज सत्रह हजार वोटों की जीत ने उनकी जीत का रंग पीका है साल आया 2010 कई ख़बरों में फिर से अंसारी भाईयों का नाम आया तो मायावती ने पार्टी से निकाल दिया मुखतार अफजार और बड़े भाई से बक्तुल्ला अंसारी ने सोचा कि अब अपनी पार्टी पर खेलेंगे नई पार्टी बनी और नाम रखा कौमी एक तादल 2012 का विधानसभा चुनाव आया मुखतार ने मौव विधानसभा सीट जी ती इसके पहले इसी सीट पर 2002 और 2007 में निर्दली जी चुके थे पर 24 में मुखतार ने कहा कि वो नरेंदर मोदी के खिलाब चुनाव लड़ेंगे बना रह से सामने थे कांग्रेस के अजयर आये जिनके बही अवदेश की हत्या में मुखतार का नाम सामने आ चुका था गहरी अदावत थी कुछ ही दिनों में मुखतार ने अलान किया कि सेकुलर वोटों का बटवारा ना हो इसलिए वो अपना नाम चुनाव से वापिस ले रहे इधर अखिलेस यादव के चचा शिवापाल मुखतार को समाजवादी पार्टी में लाने का जुगाड बना रहे थे साल 2016 में ख़बने चली कि मुखतार की पार्टी कौम nawतादल का विले समाजवादी पार्टी में हो गया है शियुपाल और अफजाल दोनों ने मिलकर इसका इलान कर दिया था फोटो ओटो भी आई थी लेकिन इसी समय सपा में एक बड़ा शिफ्ट आ रहा था अकले शादव सब कुछ पर अपनी पकड़ मजबूत करना चाह रहे थे और कोख्यात मुख्तार की पार्टी के सपा में बिले से बहुत नाखुश थे लेहाजा मुख्तार एंड कंपनी ही सपा से बाहर नहीं गए चचाचा शियुपाल भी चले गए अब लगा कि मुख्तार एंड कंपनी जो है फिर से कौमी एक तबिल को जिलाएगी और वैसी ही वहीं से पॉलिटिक सारी होगी लेकिन मायावती ने राज़ीती में कुछ भी पर्मानेंट नहीं होता वाली कहावत को चरितार्थ कर दिया मुख्तार एंड कंपनी फिर से बस्पा में आ गए कहा गया कि आरोप साबित नहीं हुए अब पार्टी का विले हो गया बस्पा मुख्तार में मुख्तार अंसारी ने महु विधान सभा परसे जीत ली तो 2019 ने अफजाल अंसारी ने खिष्णान अंदराय के करीबी रहे फूर्ड केदरी मंत्री सांसद और भाश्वा नेता मनुस इन्हा को गाजेपुर लोकसभा सीट से हरा दिया मुख्तार अफ़ी पंजाब की जेल में बंद हैं अफजाल लोकसभा में हैं फिष्णान नंदराय की हत्या के बाद उनकी पत्नी अलकाराय ने इसी सीट पर परचा भरा और उप्चुनाओं में जीद भेंगी इस सीट में मुहम्मद आबार फिर 2077 और 2012 में बड़े भाई स से बक्तुल्ला अंसारी ने अलकाराय को हरा दिया 1270 में सीट फिर से चली गया अलकाराय के पास 2019 में मुख्तार पर एक F.I.R लर्ज हुई पंजाब पुलिस को तलाश थी कि मुख्तार को पकड़ा जाए लहाजा पंजाब पुलिस पंजाब से चलकर यूपी के बांदा पह कर दिया गया सरकार की तरफ से पेश सुलसेटर जनरलत उशार महिता की दलील है कि पंजाब की जिल मुख्तार कर रहना ही असम वैदहानिक है और मुख्तार के वकील मुकल रुख्तगी मुख्तार अंसारी को यूपी पुलिस के हाथ में सौफना उनका पीडन और जान का खत कुछ नहीं मिला तो कुछ में गवाह मुकर गए तो कुछ में गवाह गायब ही हो गए और अंसारी परिवार के जुबान इनारों को अपर किसी राजनेता की तरह नपी तुली सी है यूपी की योगी सरकार अंसारी परिवार की संपतियों को अवैद बताकर गिरा रही है औ में ज़रूर बताइए का वीडियो के कमेंट सेक्षिन में मैं सिद्धान थू कैमरे के पीछे विभाओं हैं आप ललन टॉप देखे लिए शुक्रेश